देश में किरसी बील को लेकर जहां एक तरब मोदी सरकार अपनी पीठ थपतपा रही है वही दूसरी तरब इस बील के विरोध में विपक्षी पार्टी सडकों पर उत्री हुई है चाहे खुद किसान हो या नेता इस बील का पुरजोर विरोध कर रहा है इस क्रम में दिली परदेश कांगरेस कमेटी ने पूरी दिली के अंदर इस बील के विरोध में किसान सम्मेलन का आयोजन किया और आप तस्वीरे देख रहे हैं नई दिली इस्तित पिलंजी गाउं की जहां कांगरेस जिला अध्यक्ष ब्रेंद्र कसाना के नेत्रित में इस परटी विरोध कर रहे हैं क्योंकि यह जो बिल है यह ना केवल किसान के खिलाब है बलकि पूरी देश के जनता के खिलाप यह इसका असर आने वाले समय में पूरे भारत वरस के ओपर होने वाला है और जिस तरह से बिल को पार्लेमेंट के अंदर पास कराए गया बिना चर्चा के ये भी एक बहुत गलत राजनीती का जो इन्होंने एक पहल की है संसत के अंदर इस तरह की पहल बड़ी गलत है चर्चा होनी चाहिए थी चर्चा के बाद में किसी बिल्क को कानून को रूप देना चाहिए था लेकिन बहुत गलत हुआ है और देश के अनदाता के तो सब्द होता ही नहीं है पार्लेमेंट के अंदर अपनी बात कहने का हक सबको है लेकिन साथी साथ उनकी बात को सुना भी जाना चाहिए यदि आप पार्लेमेंट के अंदर भी पक्स पात करेंगे यदि पार्लेमेंट में भी चुनेवे पर्तिनिती की बात को नहीं सुने है अगर पार्लेमेंट के अंदर कोई कानून पास होता है तो हर वेक्ति को वो पर्भावित करता है तो उनों ने अपनी बात कहने की कोशिश की अपनी बात को रखने की कोशिश की लेकिन नहीं सुना गया आवेश में आके कुछ सातियों ने जरूर अपनी बात को दूसरे से कहा लेकिन इसके माईने ये नहीं है कि जो किसान के खिलाब कानून देश्वकी जनता के खिलाब गानून पास किया है संसत ने वो कानून ठीक हो गया है देखिए ये तो बड़ी हसे पस्तपत बात है कि ऐसी बात मिनाक्षी लेकी जी कह रही है आप देखिए हरियाना के अंदर जजजर की रैली में उनको किसान नहीं मिले भाज़पा को किसानों ने विरोध किया किसानों ने अपने ट्रेक्टर नहीं दिये पंजाब के अंदर आज सड़कों के अपर कोई उतरा है तो किसान उतरा है ना कि कांगरिस के कारेकरता उतरे हैं एक आम जन आज उतरा है और एक आम जन आज तरही तरही कर रहा है और हर जगा चर्चा है जो किसान नहीं भी है वो भी इस बात को समझ रहा है कि ये किस तरह का काला कानून है आप ये देखिए इस देश के अंदर ऐसा कानून कि पूंजी पतियों को किसानों से जोड़ दिया गया सरकार ने अपना रोल उसके अंदर खतम कर दिया जो सरकार की भूमी का थी उससे अपने आपको भार कर दिया मेरी फसल का कम से कम इतना दाम तो मुझे मिलेगा हो खतम कर दिया आज क्या है आज मेरे पास ये कानून है इस कानून को मैं लेके आया हूँ आपको मैं पढ़ा सकता हूँ इसके अंदर एग्रिमेंट होगा किसान के साथ में उसकी खड़ी फसल के साथ एग्रिमेंट होगा और उसके बाद जब एग्रिमेंट होगा जब फसल त्यार हो जाएगी तो जो साहुकार है जिसके साथ वो एग्रिमेंट करेगा वो एग्रिमेंट का उस वक्त फसल का दाम अगे खिए अगर लगेगा कि ये अभी फसल ठीक नहीं है ये ये ठीड हो तैय करेगा और तेगा के उसके बाद में अगर जगड़ा बढ़ता है तो आपको छो परक्रिया है जिसके तेट आप अगर कोई जगड़ा होता है तो दिवानी और दूसरी फोज़दारी उन अदालतों में आप जा सकते हैं इसके अंदर आपको दिवानी अदालत से भार कर दिया है अब आपके जगड़े एसडियम और एडियम निप्टाइंगे क्यों है ऐसा सारा किया जा रहा है हर तरह के मुकदमे के लिए हर तरह के कोट खुली हुई है लेकिन इस मामले के अंदर आपने नया एक परिक्रिया करूपी बदल दिया है आप सिविल कोट में नहीं जा सकते हैं एडियम एसडियम उन अपनी फसल को अने पौने दाओं में बेचेगा और उसके बाद में अपने ही खेतों में आने वाले समय में जो आज किसान है जो जमिदार है वो कल को मजदूर होके रह जाएगा मैं बताना चाहता हूं कि जो रेट बढ़ा हैं मैंसपी का जो कानून है वो उनीस सो सट्सेट में इंद्रा गांदी जी जब मानिया इंद्रा गांदी जी जवाला नहरू जी के बाद में जब सरकार थी तो एक मैं सट्सेट कि जी याड होगा कि हमारे यहां पर खेती के रोप में हमारे को गहुबी विद्यसों से माँआप पड़ ता था तब लालबादी जी ने नारा दिया आता है जय जवान जय किसान तो उसमें हमने खेती की तरफ एक ग्रिन रेवलुशन हरित करांती का नाम देके कॉंगरिस पार्टी ने इसके सुरुवात करी और किसान को मजबूती देने के लिए MSP की सुरुवात करी कि किसान की जो फसल है उसको एक नियूनतम मुल्य किसान को जरूर मिले जिससे कि उसकी कमर ना तूड़ जाए जिससे कि उसके साथ में सरकार खड़ी हो सके और आज MSP को खतम कर दिया और एक फसल नहीं है आज नियूनतम समर्थर मुल्य में आज 26-27 फसले उसके अधीन आती है और समय समय में उसके रेटते होते हैं लेकिन आज सरकार ने अपना पला जाड़ लिया है किसान को अपने से दूर कर दिया है और प्राइवेट हातों में फसल को बेचने के लिए मजबूर कर दिया है आने वाले समय में होगा क्या कि जब मंडियां बंद हो जाएंगी जब किसी तरह से भी सरकार का दखल नहीं रहेगा तो आने वाले समय में जो पूंजी पती लोग हैं वो किसान से मन मर्जी के दाम पे फसले खरी देंगे देखी आज जो सरकार ने किया है उसको ताना साही तरीके से उसको दबाना चाहती है और आज किसी भी आप मुवमेंट में जो सरकार आज चला रही है उसमें आप देख लीजिए कि कोई किसान उनके साथ में नहीं खड़ा है उन्होंने सारे देख कंदर किसानों को मुवमेंट चलाने की कोशिश करी है लेकिन आज किसान उनके साथ में कोई नहीं खड़ा है कुछ भाड़े के लोग जरूर वो लेके आ रहे हैं लेकिन जहां तक रहुल कांदी जी ने ट्रैक्टर रैली करी हजारों लाखों लोग उ लाए हैं और भीर साथ में लाखों लोग सात में और राहुल जी इतने लोग पर यह नेता हैं कि लाखों लोग उनको देखना चाते हैं उनसे मिलना चाते हैं तो उनकी सुरक्षा की दिरिश्टी से उसको ऐसा बनाये गया विपक्स का जो आ रोप निराधार रहा है एक आरोफ ये भी है कि अंबाला से टिकेट ट्रैक्टर को लाकर डिन डी पे फूब दिया गया नंबर अंबाला का लिकला बाद में गया देखिए सरकार का तरह तरह से ध्यान आकरसित करने के लिए कही तरह के काम करने पड़ते हैं जो नेता आज ये बात कर रहे हैं यही लोग कभी बैल गाड़ी लेकर आया करते थे कही लोग यह पारलेमेंट के अंदर बैल गाड़ी में खुचने की कोशिस करते थे इन्होंने बड़े सारे पाखंड करे हुएं लेकिन सिर्फ ध्यान आकरसित करने के लिए एक ट्रैक्टर का जो है पुराना ट्रैक्टर था उसको सिर्फ इस लिए कि भी इसका ध्यान आकरसित किया जा सके सरकार का एक बार और पुझे जाता हूँ कि MSB का सपोर्ट करना चाहते हैं सतारे के MSB जहां minimum सेलिंग क्राइज हुआ करदा था मंडी में आते हूं maximum सेलिंग क्राइज हो जाता था तो मैं आपसे पुझे जाता हूँ क्या आप MSB का सपोर्ट करते हैं बिल्कुल करते हैं MSB का सपोर्ट इसलिए करते हैं कि किसान को सुरक्सा उसी से दी जा सकती है ऐसा नहीं ता आज भी किसान उसी मंडी वेस्ता में ही खुस है आज भी किसान को कम से कम ये तो पता है कि मेरा जो प्रोडूसर मेरा जो खादान है मेरी जो उत्पाद है उसको मैं कहीं बेच सकता हूं जाके एक जगा तो तैहे अभी जो नया कानून है उसमें तो वैपारी सौधागर वो जाएगा और तैह करेगा कि आपके दाम ये हैं मैं ये दूँगा आपको कछ और कहीं देने हैं तो और देख लीजिए और ये कुछ ल समझे हैं इतना कहां उसके पैसा है कि पूंजी पती से लड़ पाएगा क्या वो अपना फसल पैदा करेगा उसको बेचेगा अपने बच्चों के लिए खाद्यान उत्पादन करेगा या कोटों के चक्कर लगाएगा तो ये किसान को फसादेंगे और अंत तो गत्वा होग वह से हम व्यापक तोर पे इसकी समिक्षा करेंगे और पढ़ेंगे तो इसमें बहुत सारी कम्या हैं मुख्य रूप से जो किसानों का मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो होता था वो राइटिंग में नहीं सरकार दे लिए जो पार्लेमेंट में प्लेस किया गया और रखा गया और आम जन्मानस और किसान जब तक पूरे इस किसान बिलको समझेगा नहीं तो वो इसके कम्यों को कैसे जान पाएगा कांग्रेस पारटी हमारे राहूल गांदी जी ने यही इसकी जो कम्या हैं मुख्य रूप से मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है उसको बताने के लिए कि अगर नहीं होगा तो किसानों के साथ किस गार से सोसन किया जाएगा और नंबर दो इसमें बहुत सार जैसे कानून की अभी बताई है हमारे अध्यक्ष किसाना जी ने कि अगर हमारे यहां पर 80% जो किसान है वो दो भी गया से लेकर 5-10 भी गया चोटे किसान है जब एक ताकतवर आदमी के होती है गरीब किसान के होती है तो यह सोसन सुरू हो जाएगा और इसमें मुखे रूप से एक चीज और देखी गई यह जो किसानों के अलावा भी आम जनता और हम सब कैसे अफेक्ट होंगे इसेंसल कमुटिटीज में पहले सरकार ने रखा हुआ तकि एक निश्चित मात्रा के अंदर आपना स्टोरेज कर सकते हैं समान को आप देखते हैं कि प्याज का दाम अगर एक साल में एक मीने के लिए बढ़ जाता है तो कितने करोड़ों रुपे की गैम होती है जब इस परकार के उद्यूपती उन्हें छूट मिल जाएगी अपने बंदारन करने की इसेंसल कमुटिटीज में नहीं रहेगा तो वो इसको एक साथ भंडार करेंगे और अपने आर्टी फिस्यल रूप से इसके रेट को एक मीने के लिए बढ़ा देंगे तो बहुत करोड़ों रुपे का हम सब के उपर बहु जाएगा हम सब इसके सोशन के सिकार होंगे किसानों के अलावा यह सब आम जंता को पूरा जब इसको पढ़ा जाएगा तो पता लगेगा कि किस तरीके से सरकार ने एक छलावा किया है के विल अपने कुछ मित्र उद्वपतियों को फैदा देने के लिए देखिए कॉंग्रेस ने वादा किया था किसानों के लिए तीन स्टेट में राजिस्तान च्छतिसगर्ड और अपना मद्देपरदेश तीनों जगा हमने एक महीने के अंदर किसानों का जो करजा था वो माफ किया ये हमारी राहुल जी की सोच थी क्योंकि किसान देश की रीड की हड्डी है और किसान ही देश को चलाता है और अगर जो किसानों के उपर बोज पड़ेगा तो यह देश नहीं चल पाएगा और यह उन्नती नहीं कर पाएगा पर जिस तरह से ताना साहर हवय से कॉंग्रेस बात के खिलाफ है, जिस तरह ताना साहर हवय से इन्होंने बिल को पास किया है। चीए थी उन्होंने चर्चा भी नहीं कराई और ताना सहार होईया से उसे प्सक्रार थीज़ जो जो पकिसानों के की बात करो आज रेलवेस को सुनने में आ रहा है कि वो प्राइवेट हो जाएगा पहले तो आप विपक्ष में थे तो बड़ी-बड़ी बाते करते थे कि भई नहीं होना चाहिए आज सब तरह से आज पूरा देश जब मुझे आप यह बताइए कि जब कॉंग्रेस थी सक्ता में तो कॉंग्रेस भी इस बिल को पास करा रही थी लेकिन उस समय जो विपक्ष में बीजे भी बैटी थी उसने बड़ा तांडब किया ने बड़े होला किया कि इस बिल में कमिया है इस बिल में पास नहीं होना चाहिए आज तक कोई भी बिल पास हुआ है तो उस पे पाना सहा रवया अपनाया है ना उसके कॉंग्रेस पार्टी खिलाफ है राहुल जी उस चीज के खिलाफ है कि राज्य सब्सक्राइब को राज्य सब्सक्राइब किया गया यह बहुत ही बेकार रवया है सरकार का और मैं तो यह सोच रहा हूँ आज देश के अंदर जो GDP भी हाथ में सरकार चल रही है हम इस बात के खिलाफ कांग्रेस पार्टी करती है कि हम पूंजी पतियों के खिलाफ है आप सरकार चलाइए एक तरह से आप मतलब पूंजी पतियों को यह पूरा देश दे देंगे तो कैसे होगा यह तो पुराने वाला हाल आ जाएगा